आज हम बनाएंगे राजस्थानी स्पेशल gatte ki sabzi. अगर घर में कोई सब्जी ना हो और थोड़ा सा बेसन हो तो आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। gatte ki sabzi बनाते वक्त अक्सर बहुत से लोगों की शिकायत होती है कि उनके गट्टे सॉफ्ट नहीं होते, और आपको भी अगर ये शिकायत है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। टिपिकल राजस्थानी स्वाद के साथ gatte ki sabzi बनाने के सारे टिप्स आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।
हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी होस्ट और Desi Food and Travel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
gatte ki sabzi बनाने के लिए मैं इस्तेमाल करूंगी आधा बाउल्स बेसन। बहुत ही कम बेसन के साथ में हमारी लाजवाब सब्जी गट्टे की बनके तैयार हो जाती है। साथ ही में हमें चाहिए थोड़ा सा दही। जितना बेसन हमने लिया था उसकी आधी क्वांटिटी में दही का हम इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले बाउल्स में बेसन ऐड कर लेते हैं। हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसे थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और अपने टेस्ट के अनुसार नमक। एक चम्मच अजवाइन, जो गट्टे में बहुत ज़रूरी है, इसको हाथ पे लेके क्रश करके हम डालेंगे। अजवाइन को जब हम क्रश करके डालते हैं तो ही उसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। इसे भी हम हाथ में लेके अच्छी तरह से मसल के डालेंगे ताकि इसकी बहुत अच्छी सी स्मेल हमारे गट्टों में आए। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच घी। गट्टों को सुपर सॉफ्ट बनाने के लिए घी ऐड करना बहुत ज़रूरी है। अक्सर हम इसमें तेल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर आपको गट्टे सॉफ्ट बनाने हैं तो आप इसमें घी ही डालिएगा। अब सारी चीज़ों को हम आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जो हमने घी डाला था वो बेसन में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब हमारा घी अच्छी तरह से बेसन में मिक्स हो जाएगा, देखिए कि कितनी अच्छी तरह से मैंने घी को बेसन में मिक्स कर लिया है। जब इसका हाथ में हम गोला बना रहे हैं तो वो आसानी से बन रहा है। बस इस स्टेज तक हमें बेसन को घी के साथ में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा दही। लगभग तीन से चार चम्मच दही का मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूँगी। हमें हमें अपना डोह दही का इस्तेमाल करते हुए बना लेना है और हमारा डोह ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। तो पूड़ी बनाने के लिए हम जैसा डो बनाते हैं लगभग उसी तरीका डो बना के हम रेडी कर लेंगे। तो पहले हम थोड़ा-थोड़ा दही लेंगे, अगर हमें ज़रूरत लगेगी तो हम थोड़ा दही और ऐड करेंगे।
तो देखिए, दही के साथ में ही मेरा डो लगभग रेडी हो चुका है, लेकिन अब हमें इसे बहुत अच्छी तरह से मसलना है। तो कम से कम तीन से चार मिनट के लिए हम हाथों से इसको अच्छी तरह से स्मूथ बनाएंगे। अभी जो ये हाथों को चिपक रहा है तो ये चिपकना बिल्कुल बंद हो जाएगा, उस स्टेज तक हमें इसे रेडी करना है। आप अगर चाहे तो इसमें थोड़े से पानी का छींटा भी दे सकते हैं। अगर दही की क्वांटिटी कम हो तो हल्के पानी का इस्तेमाल करके हम इसका डो बना सकते हैं। देखिए, हमारा डो बिल्कुल अब रेडी है, नहीं ये हाथ को चिपक रहा है और ना ही बाउल्स को चिपक रहा है। बस इसी स्टेज तक हमें इसका डो बना लेना है। तो गट्टे के लिए हमारा डो बन के बिल्कुल रेडी है और ये ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। अब हम इसे ढक्कन लगा के पंद्रह से बीस मिनट का रेस्ट देंगे। तो जब तक हमारा डो रेस्ट कर रहा है तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तड़का देने के लिए हमें चाहिए दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो बिग साइज़ के टमाटर और आठ से दस लहसुन की कलियाँ। लहसुन का हमें इसमें थोड़ा ज़्यादा उपयोग करना है, उससे हमारे गट्टों का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और दो से तीन ग्रीन चिली, इसे अपने टेस्ट के अनुसार आप थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ ही में एक छोटा अदरक का टुकड़ा। प्याज को हम फाइन चॉप कर लेंगे और अदरक, लहसुन, मिर्ची, टमाटर को मिक्सर में पीस के इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। प्याज को मैंने फाइन चॉप कर लिया है। जितना बारीक आप प्याज को काट सकते हैं उतना बारीक काटिए, उससे हमारे ग्रेवी का लुक बहुत अच्छा आएगा। और साथ ही में मैंने टमाटर, मिर्ची, लहसुन, अदरक को रफली चॉप कर लिया है। इन सबको हम मिक्सर में डाल देंगे। सारी चीज़ें हमने मिक्सर में ऐड कर दी है। साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और टेस्ट के अनुसार थोड़ा नमक और थोड़े पानी का इस्तेमाल करते हुए हम इसका पेस्ट बना लेंगे। पंद्रह से बीस मिनट हमारे डो को रेस्ट करके हो चुका है। देखिए, बहुत अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब हम इसकी पाँच से छः छोटी छोटी गोलियां बना लेंगे। जितना हमारा डो है उतनी हम इसकी छोटे छोटे साइज़ में गोलियां बना लेंगे। तो जितना हमारा डो था उसको मैंने छः पीसेस में डिवाइड कर लिया है। अब हम हाथ पे लगाएंगे थोड़ा सा तेल और उसको गोल गोल राउंड शेप कर लेंगे और रोल बनाते हुए सिलेंडर शेप में हम छोटे छोटे गट्टे तैयार कर लेंगे। तो गट्टे को हमें ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, उसका साइज़ हमें थोड़ा मोटा ही रखना है। तो थिक साइज़ के सिलेंडर शेप में हम गट्टे रेडी कर लेंगे कुछ इस तरह से। गट्टे रोल करने के लिए आप कोई प्लेटफॉर्म का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, सारे गट्टे मेरे रेडी हो चुके हैं। अब हमने जो सिलेंडर शेप में गट्टे बनाए हैं उसको हमें बॉईल करना है। तो बॉईल करने के लिए एक पैन में हम दो से तीन ग्लास पानी ले लेंगे। पानी को हमें तेज़ बॉईल करना है, तो सबसे पहले हम पानी को बॉईल कर लेते हैं। तो देखिए, पानी अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें हमारे गट्टे ऐड कर देंगे। गट्टे डालने के लिए हमें ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। पानी जब अच्छी तरह से खोलने लग जाए तभी हम उसमें गट्टे ऐड करेंगे। सारे गट्टे मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और मीडियम फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे बॉईल होने देंगे।
तीन से चार मिनट इसे बॉईल होते हुए हो चुके हैं। गर्म पानी में जब हम गट्टे डालते हैं तो वो नीचे नहीं चिपकते हैं और बहुत अच्छी तरह से बॉईल होते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि अब हमारे गट्टे पानी पे फ्लोट करना स्टार्ट हो चुके हैं। इसका मतलब है कि हमारे गट्टे लगभग पकने वाले हैं। अब हम इस स्टेज पे इसे लगा देंगे ढक्कन और करीब पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे। लगभग पाँच से छः मिनट बाद हम इसे फिर से चेक कर लेते हैं। देखिए, बहुत ही अच्छे तरह से हमारे गट्टे पक चुके हैं। जब गट्टों पे इस तरह से बबल्स बन जाए तो इसका मतलब ये है कि हमारे गट्टे परफेक्टली रेडी है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गट्टों को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। लेकिन इसे पानी से बाहर बिल्कुल मत निकालिएगा। अगर हमने इसे बाहर निकाल लिया तो ये ड्राई हो जाएंगे, तो इसे पानी में ही थोड़ी देर ठंडा होने दीजिए। तो जब तक हमारे गट्टे ठंडे हो रहे हैं तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए आधा बाउल दही और उसमें हम डालेंगे चौथाई चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसे आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और एक चम्मच सब्जी मसाला। साथ ही में हमें इसमें यूज़ करना है एक चम्मच बेसन। बेसन की वजह से हमारा दही बिल्कुल फटेगा नहीं और बहुत ही अच्छा लुक हमारी ग्रेवी में आएगा। तो सारे मसाले हम दही में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाले हम जब इस तरह से दही में भिगो के डालेंगे तो उसका स्वाद गट्टों में बहुत बढ़िया आएगा। और अब हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे ताकि हमारे सारे मसाले दही में अच्छी तरह से फूल जाए। तो गट्टे हमारे ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे और गट्टों का जो पानी है इसे हमें फेंकना बिल्कुल नहीं है, इसे हम रखेंगे और सब्जी में इस्तेमाल करेंगे। अभी हम इन गट्टों के छोटे-छोटे पीसेस कर लेते हैं, ना ही ज़्यादा बड़े करेंगे और ना ही एकदम छोटे, तो मीडियम साइज़ के गट्टे हम काट लेंगे। तो आपको जैसे भी इजी लगता है प्लेटफॉर्म पे या हाथ पे, उस तरह से आप गट्टे काट लीजिए। तो सारे गट्टे मैंने काट के रेडी कर लिए हैं। तड़का देने के लिए मैंने पैन को गरम कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो सबसे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच जीरा। जीरा जब हल्का ब्राउन हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे एकदम बारीक कटा हुआ प्याज। और गैस का फ्लेम हमें रखना है मीडियम से हाई के बीच में। प्याज को हम दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे जब तक हमारा प्याज हल्का ब्राउन कलर का नहीं हो जाता। प्याज को पकते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं। देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे हमारे टमाटर लहसुन की जो हमने ग्रेवी बनाई थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
तो सारा पेस्ट मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी हम मिक्सर में डाल के उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हम गैस का फ्लेम करेंगे मीडियम से हाई के बीच में और इसे पाँच से सात मिनट के लिए पकने देना है। बीच बीच में हम इसे चेक भी करते रहेंगे। लगभग तीन से चार मिनट इसे पकते हुए हो चुके हैं। देखिए कितना बढ़िया से हमारा मसाला दिख रहा है। हम इसे एक बार मिक्स कर देते हैं और इसे चार से पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे। गट्टे की सब्जी में हमारा मसाला पकना बहुत ज़रूरी है, तभी उसका रियल स्वाद आपको आएगा। लगभग पाँच से छः मिनट मसाले को पकते हुए हो चुके हैं। टोटल दस मिनट के लिए करीब हमने मसाला पका लिया था। देखिए बहुत अच्छी तरह से हमारा मसाला पक चुका है। अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे दही, जिसमें हमने सारे मसाले भिगो के रखे थे। अब दही डालने के बाद हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते जाना है। तो कम से कम तीन से चार मिनट के लिए हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे। गैस का फ्लेम हमें रखना है लो से मीडियम के बीच में। अगर आपने यहाँ पे स्टॉप कर दिया तो हमारा दही फटने के चांसेस है, इसीलिए हमें इस स्टेज पे कंटिन्यूसली चलाते जाना है। जब दही डालने के बाद हमारी ग्रेवी इस तरह से बॉईल होने लग जाए तब हम इसे नहीं चलाएंगे। अब हम इसे ढक्कन दे के तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। लगभग चार से पाँच मिनट बाद हम इसे चेक कर रहे हैं। देखिए कितनी बढ़िया से हमारी ग्रेवी पक चुकी है, सारा तेल भी ऊपर आ चुका है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे गट्टे और सबको अच्छी तरह से मिक्स करके चार से पाँच मिनट के लिए फिर से पकने देंगे। और गैस का फ्लेम हमें रखना है लो से मीडियम के बीच में। लगभग तीन से चार मिनट बाद हम इसे चेक कर रहे हैं। देखिए कितनी बढ़िया से हमारी सब्जी दिख रही है और पूरा तेल भी ऊपर आ चुका है। तो हमारी टिपिकल राजस्थानी स्वाद के साथ gatte ki sabzi बनके बिल्कुल रेडी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके गट्टे भी बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसके नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और ऐसी ही बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। हंसते रहिए, हंसाते रहिए। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।